जी हाँ साथियों, चंदन और गोलू का कहना यह है कि पहाड़ और जलप्रपात का परिभाषा क्या हो सकता है। तो आज के इस video में यही हम क्लियर करने वाले हैं। तो गाइज पहाड़ तो आप सबने बहुत देखा है, लेकिन पहाड़ का परिभाषा क्या हो सकता है, तो यार देखते रहो आखिर इस video में मैंने बताया क्या है। जी हाँ गाइज, आप सबको आसानी से दिख क्या रहा है गाइज, यहाँ पर आप सबको दिख रहा है पहाड़, ओके। और पहाड़ को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, mountain कहते हैं। तो गाइज पहाड़ को इंग्लिश में क्या कहते हैं, mountain कहते हैं। और पहाड़ को और भी नाम से हम बुला सकते हैं, यानी पहाड़ न कह करके हम उसको पर्वत भी कह सकते हैं, पहाड़ी भी कह सकते हैं या पर्वतीय भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी चीज़ आपको दिख रही है, यहाँ पर जितने भी नामें आपको दिख रहे हैं, ये सबका मतलब एक ही होता है, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, ओके। तो पहाड़ का परिभाषा क्या हो सकता है, तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं पहाड़ का परिभाषा मैंने लिख रखा है, वो क्या है, तो गाइज समतल भूमि से ऊपर काफ़ी ऊंचाइयों तक उठा वह भाग जो ऊपर जाकर नुकीला हो जाता है, तो वह आपको पहाड़ अथवा पर्वत कहलाता है। तो गाइज यहाँ पर आपको परिभाषा में क्या समझ आ रहा है कि समतल भूमि से काफ़ी ऊंचाई तक, हम जहाँ पर हैं वो समतल भूमि है, यानी बराबर भूमि है, तभी तो घर बनाए हैं। तो गाइज समतल भूमि यानी बराबर भूमि, ओके, मतलब भूमि का मतलब जमीन, तो आप समझ सकते हैं। तो यार समतल भूमि यानी बराबर जमीन से ऊपर काफ़ी ऊंचाइयों तक, ऊपर आप समझ ही रहे हैं इधर की ओर, ठीक है। तो ऊपर उठा हुआ वह भाग जो ऊपर जाकर नुकीला हो जाता है, तो वही आपको पहाड़ अथवा पर्वत कहलाता है। मतलब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर यह समतल जमीन है, ओके, ये आपका समतल जमीन है, और यहाँ से ये उठा हुआ भाग और ऐसे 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 ये उठा हुआ भाग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो चित्र आपके सामने बना, यहाँ पर ये क्या है, नुकीला भाग है, नुकीला भाग है। तो यही नुकीला भाग ही हमारा क्या कहलाता है गाइज, यही आपको पर्वत कहलाता है। तो पर्वत का परिभाषा आप देख सकते हैं। और गाइज यहाँ पर आपको ये चीज़ भी ख्याल रखना है कि समतल भूमि से उठा हुआ कौन सा भाग, जैसे आपने माटी का नहीं, जी हाँ गाइज मिट्टी वाला भाग नहीं, आपको यहाँ पत्थर का भाग याद रखना है कि जब भी पत्थर हमारा भूमि से काफ़ी ऊंचा तक जाएगा ऊपर और वो जाकर नुकीला हो जाता है, तो वही आपको क्या कहलाता है, पहाड़ अथवा पर्वत कहलाता है, ओके। तो गाइज यहाँ पर परिभाषा आप देख सकते हैं कि समतल भूमि से ऊपर काफ़ी ऊंचाइयों तक उठा हुआ वह भाग जो ऊपर जाकर क्या हो जाता है, नुकीला हो जाता है, शंकु का आकार का हो जाता है। तो गाइज वही आपको क्या कहलाता है, पहाड़ अथवा पर्वत कहलाता है, ठीक है। तो पहाड़ का परिभाषा आपको बिल्कुल आ ही गया होगा, और इससे आसान तो आप कुछ लिख भी नहीं सकते हैं, यानी आप आसानी से कहें तो प-, जो हमारा पत्थर होता है उसका उठा हुआ ऊपर भाग ही क्या कहलाता है, पहाड़ कहलाता है।
तो गाइज इस तरह से आप समझ सकते हैं। तो पहाड़ का परिभाषा आपको बिल्कुल आ ही गया होगा। और चलिए अब हम समझते हैं जलप्रपात, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर जलप्रपात इजी वे में दिख क्या रहा है, जलप्रपात जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, waterfall. अब ये क्या है, तो गाइज यहाँ पर ध्यान दीजिए, लिखा हुआ है कि जब नदी की जलधारा, जब नदी की जलधारा पहाड़ियों की ऊंचाई से तेज गति से नीचे गिरती है तो इस अवस्था को ही हम क्या कहते हैं, जलप्रपात कहते हैं। मतलब ये कि हमने तो पहाड़ देखा ही है, ये आपका पहाड़ है, मतलब ऊंचा, आप समझ सकते हैं पहाड़ कैसा होता है। यानी आपने झरना का नाम सुना है, झरना को ही हम क्या कहते हैं, जलप्रपात कहते हैं। तो गाइस जलप्रपात आपको समझ आया। झरना में क्या होता है कि पहाड़ पर से ऊपर की ओर से पानी नीचे की ओर गिरता है, तो वही आपको यहाँ पर मैंने लिखा है कि जब नदी की जलधारा, जब नदी की जल यानी पानी के जो प्रवाह होता है वो पहाड़ी के ऊंचाई से तेज गति से नीचे गिरती है, तो इस स्थिति, इस अवस्था को ही हम क्या कहते हैं, जलप्रपात कहते हैं। तो यानी इंग्लिश में बात करें तो waterfall कहते हैं। झरना का नाम आपने सुना है, तो झरना को ही हम क्या कहते हैं, जलप्रपात कहते हैं। तो इजी वे में आप समझ गए होंगे जलप्रपात का यहाँ पर परिभाषा, और यहाँ पर मैंने पहाड़ का भी परिभाषा बता रखा है। तो यहाँ तक की जानकारी में अगर आपको कोई भी चीज़ दिक्कत लगा हो तो यार video के नीचे ज़रूर लिखना, और ऐसे ही video देखने के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। और जुड़ना कैसे है, नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा उस पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए। और मिलते हैं अगले video में। Bye bye, take care, best of luck.